नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy की इस नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रेलवे सामान्य विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपको आगामी रेलवे परीक्षा और अन्य सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो का पहला प्रश्न है, परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को क्या कहते हैं? प्रोटॉन की संख्या को क्या कहते हैं? ऑप्शन है द्रव्यमान संख्या, प्रोटॉन, परमाणु क्रमांक या ऑप्शन डी है परमाणु भार। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि परमाणु क्रमांक। परमाणु के नाभिक में जो उपस्थित प्रोटॉन की संख्या होती है वह परमाणु क्रमांक कहलाते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, किसी पदार्थ का वह सूक्ष्मतम कण जिसका विभाजन नहीं हो सकता, जिसका कोई विभाजन नहीं हो सकता, वह क्या कहलाता है? एक सूक्ष्मतम कण जिसका कोई विभाजन नहीं हो सकता वह क्या कहलाता है? ऑप्शन यौगिक, ऑप्शन बी एक अणु, ऑप्शन सी परमाणु या ऑप्शन डी तत्व। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि परमाणु। दोस्तों परमाणु सबसे सूक्ष्मतम कण कहलाता है। इसके साथ आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, रेडियो सक्रियता का पता सर्वप्रथम किसने लगाया था? रेडियो सक्रियता का पता सर्वप्रथम किसने लगाया था? ऑप्शन है madam Curie, B Einstein, D Rutherford या डी हेनरी बेकुराल। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि हेनरी बेकुराल ने सर्वप्रथम रेडियो सक्रियता का पता लगाया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, अम्ल का जलीय विलयन नीले लिटमस पर क्या प्रक्रिया करता है या क्या प्रभाव डालता है? ऑप्शन है लाल कर देता है, यह पीला कर देता है, हरा कर देता है या फिर इस पर कोई असर नहीं होता है। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लाल कर देता है। कोई भी अम्ल का जलीय विलयन होता है उसमें नीले लिटमस पेपर डाला जाता है तो वह नीले को लाल कर देता है। इसी के बाद बढ़ते हैं, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, रक्त का पीएच मान क्या होता है? रक्त का पीएच मान क्या होता है? 6.8, 7.4, 7.9 या 8.2। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रक्त का पीएच मान होता है 7.4।
इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वायुयान की ट्यूब में कौन सी गैस भरी रहती है? वायुयान की ट्यूब में कौन सी गैस भरी होती है? Option number A helium, option B argon, option C है नियान या ऑप्शन डी रेडॉन। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रियान। यह रियान गैस है जो कि वायु यानों के ट्यूब में भरी जाती है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, गुब्बारे में निम्न में से कौन सी गैस भरी होती है? गुब्बारे में कौन सी गैस भरी होती है? Option A helium, option B है आर्गन, ऑप्शन सी नियान या ऑप्शन डी रेडॉन। तो इसका सही आंसर है गुब्बारे में दोस्तों हीलियम गैस भरी होती है। कौन सी? गुब्बारे में हीलियम गैस भरी होती है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादन किसने किया था? आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन है न्यूलैंड ने, ऑप्शन बी है मेंडलीफ ने, ऑप्शन सी मोसले ने या ऑप्शन डी मेंडल ने। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादन मेंडलीफ ने किया था या मेंडलीफ के द्वारा आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादन किया गया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? ऑप्शन है ए परमाणु द्रव्यमान, ऑप्शन बी है परमाणु क्रमांक, ऑप्शन सी परमाणु घनत्व या ऑप्शन डी परमाणु भार। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि परमाणु क्रमांक। आधुनिक आवर्त सारणी है जिस तत्वों का वर्गीकरण किया गया है वह परमाणु क्रमांक के अनुसार किया गया है या परमाणु आधार पर किया गया है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, गोबर गैस में कौन सी गैस होती है? गोबर गैस में कौन सी गैस पाई जाती है, प्रचुर मात्रा में होती है? तो वह है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मीथेन गैस। मीथेन गैस जो होती है वह गोबर गैस में सर्वाधिक पाई जाती है। इसी के साथ दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।